तो चाहे हम किसी भी ब्रांड का फ़ोन यूज़ कर रहे हों, एक टाइम ऐसा ज़रूर आता है कि हम अपने फ़ोन से धीरे धीरे बोर होने लगते हैं और ये सिचुएशन काफ़ी सारे लोग में बहुत ही जल्दी देखने के लिए मिलता है। लेकिन गाइस, अगर आप लोग samsung का फ़ोन यूज़ करते हैं और आज की इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखते हैं, इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग अपने samsung फ़ोन को थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। तो बेसिकली आज की वीडियो में मैं samsung के गुड लॉक एप्लीकेशन के बारे में बात करने वाला हूँ। अगर आप लोग गुड लॉक के बारे में नहीं जानते हैं, इन सिंपल मैं आप लोगों को बताऊँ तो इसकी हेल्प से अगर आप लोग samsung का कोई लेटेस्ट फोन यूज कर रहे हैं, Galaxy एम सीरीज और एफ सीरीज को छोड़कर, तो आप लोग अपने इन सारे Galaxy फोन्स को बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हैं। इसके अंदर काफी सारे कस्टमाइजेशंस कर सकते हैं। तो इसकी वजह से samsung के अंदर जो गुड लॉक एप्लीकेशन है ये काफी ज्यादा samsung का हाईलाइटिंग फीचर्स बनकर आता है। तो इसके लिए सिंपल सा आप लोगों को Galaxy स्टोर पर जाना है और गुड लॉक एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। इसको ओपन करने के बाद आपको होम अप मॉड्यूल को डाउनलोड कर लेना है। तो आज की इस वीडियो को मैंने दो कैटेगरी में कैटेगराइज कर दिया है। एक पार्ट में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग अपने होम स्क्रीन को कैसे कस्टमाइज कर सकते हैं और दूसरे पार्ट में आप लोग देखेंगे कि रिसेंट स्क्रीन को आप लोग कैसे कस्टमाइज कर सकेंगे। तो जैसे ही आप लोग होम अप मॉड्यूल के अंदर जाएंगे तो इसके अंदर आप लोगों को काफी सारा ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। जैसे ग्रिड के अंदर हम लोग जाएंगे तो होम स्क्रीन ग्रिड और ऐप स्क्रीन ग्रिड, उसके ग्रिड को हम लोग चेंज कर सकते हैं। सिमिलरली आप लोग ऐप स्क्रीन के भी ग्रिड को यहाँ से चेंज कर सकते हैं। गाइस, इस वीडियो के अंदर मैं इसके सारे फीचर्स को वन बाय वन नहीं समझाने वाला हूँ, इसकी वजह से वीडियो जो है वो काफी ज्यादा लंबा बन जाएगा और मैं नहीं चाहता हूँ कि आप लोगों का मैं ज्यादा से ज्यादा टाइम लूँ। और यहाँ पर गाइस आप लोग देख सकते हैं बैकग्राउंड ब्लर को आप लोग कंट्रोल कर सकते हैं और उसके नीचे जाएंगे हम लोग तो इसके अंदर जो इसका बैकग्राउंड कलर होता है उसको हम लोग यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं। तो जो आप लोगों को पसंद आए आप लोग यहाँ से उसको चेंज कर सकते हैं। और गाइस अब मैं आप लोगों को यहाँ पर दूसरे सेटिंग के बारे में बताऊं तो यहाँ पर इसका फोल्डर है, तो इसके अंदर हम लोग जाएंगे तो इसके अंदर हम लोगों को तीन चार सेटिंग्स देखने के लिए मिलते हैं। तो इसको यहाँ से आप लोग ऑन कर सकते हैं और इसके कलर को और इसके साइज को उसको यहाँ से आप लोग छेड़छाड़ कर सकते हैं। तो गाइस ये तो हो गया कि हम लोग अपने होम स्क्रीन और ऐप स्क्रीन को कैसे चेंज कर सकते हैं, उसके अंदर कस्टमाइजेशन हम लोग कैसे कर सकते हैं। अब चलिए गाइस मैं आप लोगों को बताता हूँ कि आप लोग अपने रिसेंट स्क्रीन को कैसे कस्टमाइज कर सकते हैं। तो इसके लिए आप लोग फिर से वापस आएंगे और वापस आने के बाद यहाँ से आप लोग टास्क चेंजर वाले सेटिंग के अंदर जाएंगे। अब यहाँ पर आप लोगों को बहुत सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल रहे हैं, जैसे कि आप लोगों को सिंपली सा इसको ऑन कर लेना है। आप लोग सबसे पहले देख सकते हैं लेआउट टाइप, आप लोगों को यहाँ से जो भी लेआउट चाहिए आप लोग यहाँ से उसको सेट कर सकते हैं। जैसे कि लिस्ट हो गया जो कि हम लोगों को नॉर्मली देखने के लिए मिलता है बाय डिफॉल्ट, लेकिन अगर आप लोगों को ये नहीं चाहिए तो आप लोग ग्रिड कर सकते हैं। इसके बाद आप लोगों को स्टैक हो गया जो कि हम लोगों को आईफोन्स में देखने के लिए मिलता है। तो इतने सारे हम लोगों को सेटिंग्स देखने के लिए मिल रहे हैं लेआउट के अंदर। अब बढ़ते हैं हम लोग इसके बाद वाले सेटिंग की तरफ। तो यहाँ पर गाइस आप लोग देख सकते हैं डिटेल सेटिंग, जैसे कि आप लोग रिसेंट स्क्रीन से सर्च बार को हटाना चाहते हैं, रिकमेंडेड ऐप जो आप लोगों को बॉटम में देख, देखने के लिए मिलते हैं जिसकी वजह से काफी सारे लोगों को बहुत ही ज्यादा अगली लगता है, तो आप लोग यहाँ से उसको भी डिसेबल कर सकते हैं। अब इसके बाद जो तीसरा सेटिंग है इसके अंदर हम लोग अलग अलग जेस्चर्स को कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ से अगर आप लोग इसको ऑन करेंगे तो आप लोगों को कुछ इस टाइप का सेटिंग देखने के लिए मिलेगा। तो गाइस अगर आप लोग इस एप्लीकेशन का यूज करते हैं तो इसकी हेल्प से आप लोग अपने बोरिंग स्क्रीन को काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग बना सकते हैं।
गाइस वीडियो कैसा लगा आप लोग मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, और ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हैं तो इस गुड लॉक के ऊपर मैं आगे भी वीडियो लाने वाला हूं, तो इसके लिए आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, गुड बाय।